हेलो गुड मॉर्निंग। तो आज क्लास आपकी rajasthan gk की वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि आज की क्लास में से आपके राजस्थान के कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आज क्लास अपनी लास्ट तक देखें, क्योंकि आज की क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज क्लास में टॉपिक रहेंगे अपने जो राजस्थान की जल विद्युत हैं और परियोजनाएं कहाँ कहाँ है, कौन से थर्मल से कितनी लाइट उत्पन्न हो रही है, बिजली, जल विद्युत, परमाणु विद्युत, सभी तरह की विद्युत के बारे में आज के इसमें क्वेश्चन है। और फसलों के बारे में है, कौन सी फसल कब बोई जाती है और कौन सी फसल किस टाइम पर कटाई होती है। और आज की जो इस वीडियो में और है प्राचीन मतलब शहरों के नाम पूछे हैं, जो अभी शहरों के नाम बदल दिए उनके पहले के नाम क्या थे प्राचीन, वो आज के इस वीडियो में है। जो आपके वेरी IMPORTANT QUESTION हैं, ये कहीं ना कहीं आपके जो राजस्थान की प्रतियोगिता परीक्षाएं होती है उनमें ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आज का वीडियो लास्ट तक देखिए और अपने फ्रेंड्स को अपनी क्लास फटाक से शेयर कर दे, फिर अपनी क्लास को अपन शुरू करेंगे। आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आ गया है, इसको अच्छे से पढ़ें और अच्छे से इसका आंसर दें। आंसर देने में कोई जल्दबाजी ना करें, क्वेश्चन को समझें, फिर इसके बाद में राइट आंसर दें। अगर राइट आंसर नहीं आता है तो अपन तो इसको सोल्व करेंगे ही हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा वो तो अपन जानते हैं, इसको बताएंगे। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन में क्या पूछा है देख लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान को सर्वाधिक तापीय विद्युत कहाँ से प्राप्त होती है। अब आपसे पूछा है जो राजस्थान राज्य है इसे सर्वाधिक तापीय विद्युत कहाँ से प्राप्त होती है। तो आपको बताना है यहाँ पर चार ऑप्शन में से कोटा थर्मल, सिंगरौली, रिहंद, अनूपगढ़। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है फटाक से। इसका राइट आंसर आपको बताना है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बताओ इसका राइट आंसर। जो तापीय विद्युत है ये किससे बनती है? जो तापीय विद्युत है भाप, कोयला, गैस आदि को जलाकर एवं पानी को गर्म करके प्राप्त की जाती है। तापीय विद्युत है जो भाप, कोयला, गैस आदि को जलाकर एवं पानी को गर्म करके प्राप्त की जाती है। ताप विद्युत ऐसे बनती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कौन से थर्मल से तापीय विद्युत बन रही है जो राजस्थान को सर्वाधिक तापीय विद्युत मिलती है, बताना है आपको। फटाफट इसका राइट आंसर दे। जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा कोटा थर्मल। क्या? कोटा थर्मल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अपना ए वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा कोटा, क्या? कोटा थर्मल इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोटा थर्मल से राजस्थान राज्य को तापीय विद्युत अधिक सर्वाधिक मात्रा में मिल रही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ए वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी IMPORTANT QUESTION है। क्वेश्चन में पूछा है आपसे राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थित है। अब आपसे पूछा है जो राजस्थान है इसमें परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थित है। रावतभाटा, पलाना, जहाजपुर, बरसिंहसरपुर। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताना है आपको इसका राइट आंसर। तो बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
जो राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थित है? जो परमाणु है वो इलेक्ट्रॉन, परमाणु से इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन मिलते हैं, जो उस, उसको तोड़ने पर हमें जो परमाणु ऊर्जा प्राप्त होती है, ये कहाँ पर होती है? इसका कहाँ पर केंद्र है परमाणु ऊर्जा का? जो परमाणु ऊर्जा का केंद्र है जो रावत भाटा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? रावत भाटा में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रावत भाटा से करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन, रावत भाटा। क्या रावत भाटा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में परमाणु ऊर्जा का केंद्र रावत भाटा में स्थित है, अपना ए वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी IMPORTANT QUESTION है। क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान को किस जल विद्युत परियोजना से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त होती है? अब आपसे पूछा है राजस्थान की किस जल विद्युत परियोजना से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त होती है? भाखड़ा, व्यास, सतपुड़ा, चंबल। इसका राइट आंसर आपको बताना है। बताओ राजस्थान को किस जल विद्युत परियोजना से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त होती है? जो राजस्थान को जल विद्युत परियोजना से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त होती है वो है व्यास। कौन सी? व्यास। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये क्या बी वाला ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा, व्यास। क्या? व्यास। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी IMPORTANT QUESTION है, आपके पूछा जा सकता है। क्वेश्चन में पूछा है राज्य में सर्वाधिक उत्पादन वाली फसल है। अब आपसे क्वेश्चन में ऐसे भी पूछा जा सकता है राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादन वाली फसल है, बताना है आपको। यहाँ पर नाम दिए गए हैं आपको, खरीफ, जायद, रबी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपको बताना है। फटाक से इसका राइट आंसर बताए क्या हो जाएगा, बताओ इसका राइट आंसर। राज्य में सर्वाधिक उत्पादन वाली फसल बताना है कौन सी है। जो राज्य में सर्वाधिक उत्पादन वाली फसल है वो है खरीफ की। कौन सी? खरीफ की। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? खरीफ की फसल, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। जो खरीफ की फसलें हैं वो मक्का, अरहर, गन्ना, सोयाबीन, बाजरा, ज्वार, ये फसलें रबी खरीफ की फसलें हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा। क्या? खरीफ। खरीफ इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादन वाली फसलें हैं खरीफ की फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी IMPORTANT QUESTION है। क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान के किस जिले में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है। अब आपसे पूछा है राजस्थान के किस जिले में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है। जो गेहूं एक खाद्यान्न फसल है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। श्रीगंगानगर, कोटा, बारां, पाली। बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। फटाक से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर आना चाहिए, बताओ।
अगर आप Rajasthan GK की तैयारी कर रहे हैं तो इसका राइट आंसर देना बहुत ही ईजी है, क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है आपके राजस्थान में, अभी पटवारी एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन हर बार पेपरों के अंतर्गत आता है। इसका करेक्ट आंसर बताएं। राजस्थान में जो गेहूं की सर्वाधिक फसल उत्पादन होता है कौन सा जिला करता है? गंगानगर, श्री गंगानगर जिला करता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? श्री गंगानगर। इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ए वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान में रबी की फसल का मुख्य खाद्य कौन सा है। अब आपसे पूछा है राजस्थान में रबी की फसल का मुख्य खाद्यान्न कौन सा है, मतलब खाद्यान्न मतलब जो फसल खाई जाती है वो मुख्य कौन सी है जो रबी की फसल है। आपको बताना है राजस्थान में रबी की फसल का मुख्य खाद्यान्न बताना है, जो कौन सा मतलब कौन सी फसल ज़्यादा बोई जाती है रबी में, जो गेहूं, मोठ, चना। बताना है आपको गेहूं, जो, मोठ, चना। तो इसका करेक्ट आंसर बताना है आपको, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। फटाफट से इसका करेक्ट आंसर दे, फटाफट इसका राइट आंसर दे, क्या हो जाएगा बताओ इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा गेहूं। क्या? गेहूं इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में रबी की फसल का मुख्य खाद्यान्न गेहूं की फसल है। क्या? गेहूं की फसल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना बी वाला ऑप्शन इसका राइट राइट हो जाएगा गेहूं। क्या? गेहूं इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी IMPORTANT QUESTION है, पूछा जा सकता है आपके। क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान की खाद्यान्न फसलों में सबसे अधिक उत्पादित होता है। अब आपसे पूछा है राजस्थान की जो खाद्यान्न फसलें हैं इनमें सबसे अधिक उत्पादन होता है ज्वार, मक्का, जौ, बाजरा। तो बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट इसका राइट आंसर आना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके अभी BSTC एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। जो BSTC एग्जाम है वो शायद इसी महीने में है, कुछ दिन बाद ही है शायद में। एडमिट कार्ड तो आ चुके हैं BSTC एग्जाम के। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। राजस्थान की खाद्यान्न फसलों में से सबसे अधिक उत्पादित होता है बाजरा। क्या? बाजरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना डी वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, बाजरा। बाजरा क्या? बाजरा। आपने बाजरे की रोटी खाई है क्या कभी? क्योंकि बाजरा जो खाद्यान्न फसल है इसकी रोटी बनाई जाती है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बाजरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा है निम्न में से राजस्थान का कौन सा शहर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है। आपसे पूछा है राजस्थान का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक पूछा है कौन सा जिला है, आपको बताना है। बताओ।
जोधपुर, नागौर, चित्तौड़गढ़, जयपुर। करेक्ट आंसर आना चाहिए आपका। राजस्थान का कौन सा शहर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? मतलब किस शहर में राजस्थान में सीमेंट अधिक मात्रा में उत्पादित किया जाता है? तो ये चित्तौड़ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या? चित्तौड़ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चित्तौड़ में सबसे अधिक मात्रा में सीमेंट का सीमेंट है जो उत्पादित किया जाता है। तो अपना सी वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है जैसलमेर का प्राचीन नाम था। अब आपसे पूछा है जैसलमेर, क्या जो जैसलमेर शहर है इसका प्राचीन नाम पूछा है आपसे, जो क्या था? सत्यपुर, आमेर, माड़, मेद। इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। बताओ जैसलमेर का प्राचीन नाम था, बताओ जो जैसलमेर का प्राचीन नाम था वो था माड। क्या? माड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे माड का उपनाम है माड धरा भी कहते हैं। क्या? माड का माड धरा भी कहते हैं। ये माड धरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। माड धरा भी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा और इसे शॉर्ट में माड भी बोलते हैं। तो इसका सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है जैसलमेर नगर के संस्थापक हैं। अब आपसे पूछा है जो जैसलमेर नगर है इसके संस्थापक पूछा है कौन है? अजयपाल, राव जोधाजी और राव बीकाजी, राव जैसल। इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। फटाक से इसका करेक्ट आंसर दें। जैसलमेर नगर के संस्थापक, जैसलमेर के नाम से ही आपको यहाँ पर राइट आंसर लगा देना है। बताओ, क्योंकि आपको यहाँ पर नाम से ही पहचान हो जाएगी राइट आंसर की आपकी। जैसलमेर नगर के संस्थापक, जैसलमेर के नगर, जैसलमेर नगर के संस्थापक थे राव जैसल। क्या? राव जैसल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अपना डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, ये लो राव जैसल, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राव जैसल, अपना डी वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। तो आपके आज की क्लास अपनी यहीं पर समाप्त होती है। कल वापस अपनी नेक्स्ट क्लास होगी Rajasthan GK की वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के साथ। आप तब तक अपनी करते रहें तैयारी जोर शोर से, क्योंकि राजस्थान में कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते ही रहते हैं। तो आज की क्लास अपनी यहीं पर समाप्त करते हैं। टाटा बाय बाय, कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के साथ।